Success Mantra. We shape future.
Hello everyone, so welcome you all in today's special session. काफी दिन से TheHindu का जब एनालिसिस हो रहा था तो आई टेंड टू आस्क कि यार ये टॉपिक जो है ना basic structure Collegium, तो ये कॉन्टिन्यूस एक लेंथ में टॉपिक डिस्कस करने वाला है। ये हिंदू के साथ ये थोड़ा सा क्रिटिकल हो जाता है, तो बस ये उसी स्पेशल सेशन के बारे में है। और इसका पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम पे मिल जाएगा, तो प्लीज़ एक बार पीडीएफ डाउनलोड कर लेना और जिसका मन हो इच्छा के हिसाब से पीडीएफ निकलवा लेना, काम हो जाएगा, हेल्प हो जाएगा, क्योंकि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो पीडीएफ में मैंने इंटेंशनली नहीं डाली हैं और डालना बनता भी नहीं है, राइट। और हाथ में एक बेयर एक्ट का पीडीएफ रख लेना तो काफ़ी हेल्प हो जाएगी। तो सबसे पहले एक ओवरव्यू जानते हैं एग्जैक्टली हमारा इंटेंशन क्या है इस पर्टिकुलर टॉपिक से, जो कि इस पीडीएफ में भी मेंशन्ड मिलेगा आपको कि एक जो डिस्कशन का जो एस्पेक्ट है पहले वो देख लेते हैं, फिर उसके बाद अपन आगे बढ़ेंगे। देखो आजकल एक टॉपिक बहुत न्यूज में चल रहा है, that is the basic structure doctrine, ठीक है। और ये टॉपिक ना ऐसा नहीं है कि आजकल न्यूज में है, ये आपको अप्रैल में भी न्यूज में रहेगा और रहना पड़ेगा, क्योंकि basic structure डॉक्ट्राइन के केस को 50 साल हो जाएंगे। और basic structure डॉक्ट्राइन का केस कौन सा है? Shri Kesavananda Bharati versus state of Kerala, और 24 अप्रैल 1973 का केस था। और लगा लो हिसाब, 50 साल हो जाएंगे इस बार, तो वैसे भी वो Current Affairs में आपको रहेगा। और एकदम एग्जाम का पीक पॉइंट होता है वो अप्रैल वाला टाइम, और उस टाइम पे ये न्यूज में रहेगा। और अभी क्यों न्यूज में है इसको जान लेते हैं पहले, उसके बाद फिर हम आगे इसको प्रोसीड करेंगे। एक आपने टॉपिक सुना होगा Collegium, नहीं सुना है तो Current Affairs की तैयारी करनी शुरू कर दो, बहुत जरूरी है। Collegium और NJAC का टसल बहुत ज्यादा चल रहा है। इधर से LawM बोलते हैं कि ये Collegium गलत है, इधर से वाइस प्रेसिडेंट साहब बोलते हैं केशवानंदा भारती गलत है। गलत क्या है, सही क्या है, ये उनका काम है, हमारा काम है उस चीज को समझना कि एग्जैक्टली क्या है और हमारा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू किस हिसाब से डेविएट करेगा इस पर्टिकुलर टॉपिक को। दूसरा हमारा लिंक होने वाला है इससे वाइस प्रेसिडेंट, और वाइस प्रेसिडेंट में एक स्किम करेंगे हम इस टॉपिक को कि समझने की कोशिश करेंगे कि इलेक्शंस ऑफ वाइस प्रेसिडेंट और एग्जैक्टली एक्स ऑफिशियो का इसका पार्ट देखेंगे, वाइस प्रेसिडेंट की एलिजिबिलिटी थोड़ी सी देख लेंगे, तो एक ओवरऑल एस्पेक्ट्स जानने की कोशिश करेंगे विद द इंटेंशन कि वाइस प्रेसिडेंट ने एग्जैक्टली क्या बोला था जो उनसे एक्सपेक्टेड नहीं था इतने बड़े कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट होल्ड करने वाले से। उसके बाद हमारा एक टॉपिक है प्रेसिडेंट। देखो इन सब चीज की जुड़ी सबसे इंपॉर्टेंट कड़ी होती है प्रेसिडेंट, क्योंकि प्रेसिडेंट हर जगह आएगा। और हाँ, जिन लोगों ने भी ये देखा है कि president is an honorary post, या फिर एक जो लोग बोलते हैं कभी कभार कि इज अ गोल्डन डक और गोल्डन जीरो, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बहुत इंपॉर्टेंट पोस्ट है और इसकी इंपॉर्टेंस आज आपको पता चल जाएगी। और एक हमारा लास्ट लिंक रहेगा इससे, that is the governor.
अच्छा, ये गवर्नर का जो टॉपिक है ना, ये इससे रिलेटेड नहीं है, बट वो न्यूज में काफी था आज के टाइम पे, और दो कारण से। एक तो आपको यूजीसी नॉर्म्स कि गवर्नर साहब चांसलर और वाइस चांसलर का इशू चल रहा है कि वाइस चांसलर को चांसलर ही लेके आएंगे और चांसलर एक just like an honorary post होती है गवर्नर की कि हाँ चलो आप सबसे बड़े हो स्टेट में तो आपको ये पोस्ट दी जाती है। तो अब इस पे भी देखेंगे कि यूजीसी की 2008 की नॉर्म्स क्या बोलती है, और इस पे एक डॉक्ट्रिन आता है that is the doctrine of harmonious construction, तो उसको भी हम समझने की कोशिश करेंगे। और गवर्नर का एक सेकेंड एस्पेक्ट है आपको आर एन रवि साहब। आर एन रवि साहब का वॉकआउट, और आपको थोड़ा सा गवर्नर के बारे में पढ़ना पड़ेगा, ये विधानसभा से वॉकआउट कर गए थे, तो ये एक इंटेंशन है आज का। एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, हेल्प हो जाएगी चीजों को समझने में। और बाय the way ये मेंशन्ड है इसमें, ये सेम डायग्राम ये पीडीएफ में भी मेंशन मिल जाएगा आपको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक बार न्यूज देखते हुए कि क्या-क्या चीजें न्यूज में थी। देखो ये पूरा जो जिस्ट है ये TheHindu से ही लिया गया, डायरेक्ट स्क्रीनशॉट है, कहीं से भी कुछ इधर उधर का नहीं है। The basic structure of the constitution ये भी 24-25 जनवरी को आया था, पूरा एक टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट के मामले में, जिसमें ये समझाया गया था कि sir exactly the DoctrineofBasicStructure क्या होता है। बट हम पहले ये समझेंगे कि the development of basic structure doctrine, कि basic structure doctrine develop कैसे हुआ, आखिर ऐसी क्या नीड हो गई DoctrineofBasicStructure develop करने की। ऐसा तो नहीं था ना कि एकदम से शाम हो रही थी, मन किया कि हाँ चलो 13 जज का बेंच बनाते हैं और करते हैं DoctrineofBasicStructure बनाते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं था। एक पूरी कहानी चली 1951 से, 9 शेड्यूल आया और फिर बहुत सारी बातें हुई, और इसी basic structure के टाइम पे एक जज साहब का प्रमोशन हो जाता है, और प्रमोशन होने के साथ ही एक और टॉपिक बीच में उठ जाता है, that is the Collegium. और Collegium पे आज भी डिस्कशन हो रहा है कि इज NJAC बेटर और Collegium बेटर। तो देखो बेटर बेस्ट कुछ नहीं है, independence of judiciary is must at the end. अच्छा, ये एक दिन और न्यूज में आई थी, ये TheHindu का ये फर्स्ट पेज का न्यूज है ये। Rijiju endorses former high court जजेस view that top court hijack the constitution. कि रिजिजू साहब बोल रहे हैं कि फॉर्मर हाई कोर्ट जज साहब बोल रहे हैं, ऐसा फॉर्मर हाई कोर्ट साहब जज बोल रहे हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन को हाईजैक कर लिया गया है टॉप कोर्ट। टॉप कोर्ट कौन? एपेक्स कोर्ट, यानी सुप्रीम कोर्ट। तो थोड़ा बहुत सुप्रीम कोर्ट के बारे में भी जानने की कोशिश करेंगे यहाँ पे। अब इसमें देखना, यहाँ पर ये चीज लिखी भी हुई है, actually majority of the people have similar same views, it's only those people who disagreed the provisions of the constitution and mandate of the people think that they are above the constitution. तो काफी एक अगर लॉ स्टूडेंट के परव्यू से देखा जाए तो थोड़ा एब्सर्ड स्टेटमेंट था, आप इंसेन बोल रहे हो, तो थोड़ी तो बात हो जाती है ना, थोड़ा पढ़ना पड़ेगा ऐसी चीजों को, थोड़ा सा कंट्रोवर्सी है, थोड़ा सा मिर्च मसाला है, तो उसको उस हिसाब से हम पढ़ने की कोशिश करेंगे।
नेक्स्ट देखना, एक लाइव लॉ पे 28 जैन को 9:37 एम पे ये टॉपिक आया था और इस पे डेवलपमेंट 28 जनवरी को भी हुआ रात को। जस्ट आई थिंक कि I was reading the same on like 10 PM, around 10 PM का टाइम था तभी ये बात चल रही थी। Without independent and fearless जजेस India will enter a dark age, ये जस्टिस रोहिंटन एफ नरीमन ये बात बोल रहे थे। और रोहिंटन एफ नरीमन ने उसके बाद ये बात भी बोली कि सेंटर के पास 30 दिन का टाइम है कि वो बताए कि NJAC अगर नहीं है तो क्या हो सकता है, या Collegium अगर आपको नहीं अच्छा लग रहा है तो क्या बेटर है, जस्ट गिव योर व्यूज। तो सेंटर कब देगा वो तो समय बताएगा। और सेंटर को खैर फुर्सत मिले मुगल गार्डन का नाम बदल के अमृत उद्यान करने से उसके बाद Collegium पर ध्यान दिया जाएगा। उसके बाद एक और एड्रेस आया था, ये more than just an address, ये आर एन रवि साहब के बारे में लिखा गया कि आर एन रवि साहब जो स्पीच पढ़ रहे थे विधानसभा में, तो क्या हुआ, उसकी, उनकी जो स्पीच थी वो काउंसिल्स के द्वारा दी गई थी। अब उन्होंने मना कर दिया वो स्पीच पढ़ने से कि I won't read this, I read what I, I want to say. अब इस बात पे बहस छिड़ी और आर एन रवि साहब वॉकआउट कर गए हाउस से। तो बहुत बड़ी बात होती है गवर्नर का वॉकआउट करना। तो ये बार बार मैं ये बात बोल रहा हूँ कि गवर्नर ने वॉकआउट कर दिया, वॉकआउट कर दिया, इसका इंटेंशन ये है, देखो जब भी हम गवर्नर पढ़ते हैं ना तो गवर्नर के बारे में एक बात बोली जाती है, बड़ा ही प्यारा सा स्टेटमेंट है कि he is the friend, philosopher and guide, है ना, he is the friend, philosopher and guide. और वो एक इंपॉर्टेंट कड़ी होती है स्टेट को सेंटर से जोड़ने की जब बात आती है तो फेडरल स्ट्रक्चर जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का है उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं when it comes to the governor, क्योंकि सेंटर को स्टेट से कौन जोड़ेगा, गवर्नर ही तो जोड़ेगा बीच में बैठ करके। तो इसलिए गवर्नर को भी पढ़ना यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आई होप कि एक आइडिया लग गया होगा। ये देखो यहाँ पर आर एन रवि साहब वर्कआउट कर रहे हैं, इनकी इमेज भी है, है ना। चलिए ये देखिए मिनट्स ऑफ डिस्कशन जो अभी जस्ट हम लोगों ने थोड़ी देर पहले देखा कि basic structure को हम प्रेसिडेंट, गवर्नर, वाइस प्रेसिडेंट और NJAC से लिंक कर देंगे। और ये NJAC, ये आज का Collegium और NJAC ये दोनों अलग है, और NJAC को खैर काट दिया गया था, तो वो भी देखेंगे कि क्या है, क्या अमेंडमेंट्स थे, क्या एक्ट्स थे, और थोड़ा बहुत आर्टिकल 368 और आर्टिकल 13 पे भी जाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि उन आर्टिकल्स का बहुत प्यारा रिलेशन है DoctrineofBasicStructure से। और एक मैडम को याद करेंगे अपने पूरे डिस्कशन में, मैडम प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी को, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं whenever it comes to the DoctrineofBasicStructure. तो जवाहरलाल नेहरू जी के टाइम से चलता है वो चीज़, और इंदिरा गांधी पे आकर रुकता है, और फिर इंदिरा गांधी के फेस से स्टार्ट होता है, और फिर हम आज में आते हैं और Collegium पे कवर करते हैं। तो आई होप कि क्लैरिटी आ गई होगी। अब यहाँ पर स्टार्ट करना है हमें DoctrineofBasicStructure, development of DoctrineofBasicStructure। देखो ये तो कहानी इसमें लिखी है सो लिखी है, ये तो इतना तो पढ़ ही लोगे आप लोग, बट जो समझाने वाली बात है वो यहाँ देखो। सबसे पहला केस था एक शंकरी प्रसाद।
शंकरी प्रसाद का केस था। ये केस आपको 1951 में आया, तो यहाँ पर इसका साइटेशन लिख लेते हैं 1951 SC, SC is here is the Supreme Court. और केस फाइल हुआ था यूनियन ऑफ इंडिया के अगेंस्ट। केस फाइल क्यों हुआ था, सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है। देखो टाइम अगर आप देखोगे यहाँ पर इस टाइम की थोड़ी सी वैल्यूएशन है, ऐसा नहीं कि मजा आ रहा था तो लिख दिया गया 1951। देखो 1951 का टाइम अगर ध्यान से याद करो, इस टाइम पे इंडिया की इकोनॉमी कैसी थी? एग्रेरियन इकोनॉमी। एग्रेरियन मतलब ऐसी इकोनॉमी जो एग्रीकल्चर पे निर्धार बेस्ड होती है। तो एग्रेरियन इकोनॉमी थी उस टाइम पे इंडिया की। अब इस टाइम पे एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम था, that was the problem of land redistribution. अब सर ये कहाँ से आ गया चीज? यही तो मेन इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, अब फसाद की जड़ यही फंसी हुई है। लैंड रीडिस्ट्रीब्यूशन का कॉन्सेप्ट इसलिए यहाँ पर आता है क्योंकि इस टाइम पे इंडिपेंडेंस हुए हमें लगा लो अगर तो 4-5 साल ही हुए थे, कॉन्स्टिट्यूशन आए हुए एक साल हुआ था पूरा, अगर एनफोर्समेंट की बात करें तो एक साल ही हुआ था, ज्यादा दिन हुआ भी नहीं था। लैंड जो थी वो कुछ एक आधा ऊपर वाले जो लोग होते हैं ना, अपर स्ट्रेटा ऑफ सोसाइटी, उनके हाथ में लैंड थी। और एग्रेरियन इकोनॉमी को अगर आपको डेवलप कराना है, एक कंट्री जो अभी अभी इंडिपेंडेंट हुई है, जिसका अभी अभी कॉन्स्टिट्यूशन आया है, उसको अगर इस इकोनॉमी में आगे बढ़ना है तो लैंड को लोएस्ट स्ट्राटा तक लेके आना होगा। अगर मान लो कि इन 4-5 लोगों के पास जमीन है किसी भी स्टेट में, इन 4-5 लोगों के पास ही जमीन है, तो क्या ये नीचे लेवल तक आने देंगे? और जब नीचे लेवल तक वो लैंड डिस्ट्रीब्यूट ही नहीं होगा तो काहे की एग्रीकल्चर इकोनॉमी, तो, तो एग्रीकल्चर डेवलप ही नहीं करेगा, वो तो एक तरह से कुछ लोगों के हाथ में बंध के रह गई चीजें। तो यहाँ पर एक प्रॉब्लम आया। और सबसे बड़ी चीज क्या थी, एक इंटरेस्टिंग बात देखना, उस टाइम पे एक आर्टिकल था जिसे हम कहते हैं आर्टिकल 91F। ये आज के कॉन्स्टिट्यूशन में खोज के रह जाना नहीं मिलेगा। 19(1F, आर्टिकल 19(1F उस टाइम का कॉन्स्टिट्यूशन, 2023 का कॉन्स्टिट्यूशन नहीं, 1950 का कॉन्स्टिट्यूशन ये बोलता था कि right to property is a fundamental right. Right to property जो था वो आपका फंडामेंटल राइट था। और उस टाइम में इंडियन जुडिशरी कह लो या फिर precedence of the Indian judiciary इतनी डेवलप नहीं हुई थी कि ये बता सके कि फंडामेंटल राइट अमेंड हो सकता है या नहीं हो सकता है। फंडामेंटल राइट का मतलब funda-, the rights which are fundamental in nature, वो फंडामेंटल राइट्स होते हैं। अब right to property fundamental right थी, जवाहरलाल नेहरू साहब ने क्या किया, थोड़ी सी कहानी सुनते हुए अपने फैक्ट्स पे आ जाएंगे। जवाहरलाल नेहरू साहब ने क्या किया कि भाई लैंड रीडिस्ट्रीब्यूशन जरूरी थी, ये सबको पता था, अगर लैंड रीडिस्ट्रीब्यूट ही नहीं होगा तो इकोनॉमी हम नहीं चला पाएंगे। तो लैंड रीडिस्ट्रीब्यूशन की पॉलिसी लेके आ गए। लैंड भाई साहब सब्जेक्ट था स्टेट का, ये याद रख लेना यहाँ पर एक चीज कि लैंड जो था यहाँ पर वो स्टेट का सब्जेक्ट था। तो लेट सपोज कि जैसे बिहार में कोई लैंड रीडिस्ट्रीब्यूशन की पॉलिसी लेके आए या फिर लैंड सीलिंग की पॉलिसी लेके आए कि कोई भी इंसान एक पर्टिकुलर सीलिंग से ज्यादा लैंड नहीं रखेगा अपने पास, वो लेके आए, कोई एक आधा आदमी आकर के आर्टिकल नाइनटीन वन एफ के ग्राउंड पे चैलेंज कर दे सुप्रीम कोर्ट में कि साहब राइट टू प्रॉपर्टी तो फंडामेंटल राइट होता है, ऐसे कैसे ले सकते हो मेरा फंडामेंटल राइट। तो यहां पर प्रॉब्लम आई। तो भाई साहब हमारे यहाँ भी स्टालवर्ट्स लोग, उन्होंने क्या किया, एक शेड्यूल लेके आ गए जिसे हम लोगों ने कहा नाइन्थ शेड्यूल। अच्छा, ये शेड्यूल्स आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना, नाइन शेड्यूल। और कमेंट सेक्शन में बताना जो लोग दिल्ली से हैं स्पेशली उनके लिए कि इलेवन ट्वेल्थ शेड्यूल में क्या है, क्योंकि आपके यहाँ इलेक्शन हुआ है रिसेंटली अभी एमसीडी के, तो पता होना चाहिए अभी, है ना, केवल ये इधर उधर पॉलिटिक्स बाजी करने से काम नहीं चलेगा। नाइन शेड्यूल ऐड किया गया, अब नाइन शेड्यूल को खाली छोड़ा गया। नेहरू साहब ने कहा स्टेट को, तुम्हें जो लैंड लॉज लेके आनी तुम लेके आओ, कोई टेंशन नहीं, उसको हम नाइन शेड्यूल में डालेंगे। और स्पेशली नाइन शेड्यूल को एक एम्बिट से बाहर किया गया, जे आर के एम्बिट से। What was this J R? J R is basically the judicial review. Judicial review के एम्बिट से उसको बाहर निकाल दिया गया। अगर मान लो कोई भी एक्ट अगर इसमें डाला जाता है तो सुप्रीम कोर्ट उस पर रिव्यू कर ही नहीं सकता, जजेस उस पर रिव्यू कर ही नहीं सकते, यानी एक ब्लॉकेज क्रिएट कर दिया गया। अच्छा, एक क्वेश्चन दिमाग में आ रहा होगा कि सर अभी जस्ट बोला था कि लैंड तो स्टेट का सब्जेक्ट है, सेंटर क्या कर रहा है, अमेंडमेंट तो कर ही सकता है ना सेंटर। लेट सपोज कि बिहार लैंड सीलिंग एक्ट आ गई, सपोज करना बिहार लैंड सीलिंग एक्ट आ गई, अब सेंटर ने क्या किया, अमेंडमेंट डाल के कुछ नहीं करना है, बस लिखना है Bihar land ceiling amendment act X Y Z year, nine schedule में डालो, जुडिशियल रिव्यू के एम्बिट से बाहर हो गया वो चीज। लेकिन हम हैं इंडिया से और हमारे यहाँ तीस मार खान लोगों की कमी नहीं है। शंकरी प्रसाद में नाइन शेड्यूल ही चैलेंज हो गया। शंकरी प्रसाद वाले केस में नाइन शेड्यूल को कर दिया चैलेंज कि भाई इसकी कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी चेक करो। अब ये बात गई सुप्रीम कोर्ट। अब यहां से आपका basic structure की कहानी स्टार्ट होती है। तो basic structure जानने के लिए एक आप लोगों ने अभी तक देखा कि नाइन शेड्यूल को जानना जरूरी है कि नाइन शेड्यूल का बर्थ एक्चुअली कहां से हुआ और इस बर्थ के पीछे क्या-क्या कहानी थी। राइट टू प्रॉपर्टी भी इसी बहाने देख लिया और राइट टू प्रॉपर्टी अमेंड करके इसको आर्टिकल 300 ए में डाल दिया गया। अभी it is not now a fundamental right, it is just like a constitutional या लीगल राइट बोल दो, ठीक है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन्ड है तो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट भी बोल सकते हैं उसको आर्टिकल 300 ए में।
अब हमारे पास केस आता है Shankari Prasad versus Union of India 1951 SC। उस समय सुप्रीम कोर्ट थोड़ा सा मतलब फेयरली, फेयरली तो नहीं कहेंगे, बट हाँ जल्दी जल्दी काम होता था वहां पे। नाइन शेड्यूल को चैलेंज किया गया। देखो ये बात कोर्ट को भी पता थी कि अगर डेवलपमेंट चाहिए तो एग्रेरियन इकोनॉमी है हमारी, land redistribution is the need. तो लैंड रीडिस्ट्रीब्यूशन पे कोर्ट ने रीजनिंग दी कि भाई ये चीज सही है, बढ़िया है। और हमारे अटॉर्नी जनरल साहब उन्होंने एक बात पकड़ी आर्टिकल 13 की। जब आप आर्टिकल 13 पढ़ते हो, अब देखना इसको डिफेंड कैसे किया गया। लॉ का जो रियल इंटरप्रिटेशन है ना वो इस केस में पता चलता है कि भाई साहब मतलब जिस टाइम इंटरनेट का जमाना नहीं था उस टाइम इन्होंने कितना प्यार से इंटरप्रेट किया। इसमें आर्टिकल 13 क्लॉज 3 सब क्लॉज ए को इन्होंने इंटरप्रेट किया। Article 13 clause 3 sub clause A में बताया जाता है व्हाट इज लॉ, ठीक है। उसमें आप देखोगे कि कस्टम, यूसेजेस, लॉ या फिर इस तरह की जो भी चीजें होती है उसको हम लॉ कंसीडर करते हैं। इसमें एक बात नहीं थी, वो था अमेंडमेंट। ये बात हमारे एजी साहब ने पकड़ ली कि अमेंडमेंट तो है नहीं सर, और हम अमेंडमेंट कर सकते हैं। इसका मतलब यानी कि शंकरी प्रसाद में नाइन शेड्यूल को जो जिन लोगों ने चैलेंज किया था कि सेंटर ये काम नहीं कर सकती है क्योंकि वो लॉ के डेफिनेशन में ही नहीं आता है, तो एजी साहब ने कहा कि सर अमेंडमेंट तो लिखा ही नहीं है यहाँ पे, यानी अमेंडमेंट तो हम कर सकते हैं और हम अमेंडमेंट ही तो कर रहे हैं नाइन शेड्यूल में, हम क्या कर रहे हैं, और स्टेट लॉ बना रहा है उसको अमेंड करके नाइन शेड्यूल में डाल रहे हैं, जुडिशियल रिव्यू से बाहर कर रहे हैं, और अमेंडमेंट जो है आपका इसमें नहीं है। बात सही थी और ये चीज सही गई और नाइन शेड्यूल को सही ठहराया गया और लैंड सीलिंग का प्रोसेस स्टार्ट हुआ। अच्छा, अभी, अभी कहानी स्टार्ट हुई है। सेकंड केस फाइल होता है आपको Sajjan Singh, Sajjan Singh versus state of Rajasthan. ये केस फाइल हुई आपकी 1961 एससी, 10 साल के बाद। सज्जन सिंह में कुछ नहीं कहा गया था, सिंपली सज्जन सिंह ने शंकरी प्रसाद को अपहेल्ड कर दिया कि हाँ जो भी ऊपर कही गई है वो बात सही है। लेकिन चीजें यहां तक नहीं रुकी, एक कहानी बैकग्राउंड में तैयार हो रही थी और वो कहानी है आप लोग का favourite case, one of the favourite होना चाहिए, IC Golaknath versus state of Punjab.
ये केस थी गोलकनाथ ब्रदर्स की और केस में बहुत बवाल कटा, नाइन जज की बेंच थी और खूब सारे बातें हुई और रिएक्शन भी बहुत तगड़ा आया। 1967 का केस था, प्राइम मिनिस्टर थी इंदिरा गांधी और उसका रिएक्शन भी वैसे ही आया एकदम। तो देखेंगे, आई होप कि यहाँ पर चीजें समझ में आ गई होंगी कि नाइन्थ शेड्यूल को वैलिडिटी दी दी गई थी क्योंकि आर्टिकल थ्री ए में अमेंडमेंट वर्ड नहीं है। एजी साहब ने ये बात पकड़ी, सेम चीज अपहेल्ड कर दिया गया Sajjan Singh versus state of Rajasthan 1961 supreme court. अभी basic structure की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं, अभी अभी पूरी तरह से आए नहीं है। अच्छा, अब जब आप ये देखोगे ये पीडीएफ तो इसमें भी सेम चीज लिखा हुआ है, आर्टिकल थर्टीन टू ए, इसमें सब कुछ डेफिनेशन बताया गया है कि कैसे कैसे होता है कि law includes any ordinance, order, bylaw, regulation, notification, custom, usage और territory of India in law, force of law. तो इसमें कहीं भी अमेंडमेंट का जिक्र नहीं किया गया, तो वही चीज पे इसको अपहेल्ड किया गया आगे भी। यहाँ पर इसको टू कर लेना, थर्टीन टू ए। सज्जन सिंह देख लिया हम लोगों ने। अब हमारे पास थर्ड केस आता है, इसको इरेज करते हैं, आगे बढ़ते हैं। थर्ड केस है हमारे पास Golaknath versus state of Punjab. अच्छा, इनका ईयर आप लोग याद रखिएगा तो बहुत हेल्प हो जाएगा। नाइनटीन सेवेंटी, नाइनटीन, वेट, 1967 का केस था ये, 1967 एससी। कॉन्टेक्स्ट समझने में हेल्प होता है ईयर से, बाकी और कुछ और हार्ड कोर्स में साइंस नहीं है। Golaknath versus state of Punjab के केस में बहुत बवाल हुआ, नाइन जज की बेंच बैठी थी, मेजोरिटी से जजमेंट आया। ये चीज याद रखना, नाइन जज की बेंच बैठी थी यहाँ पे। अच्छा, अब गोलकनाथ के केस में दो तीन बातें हुई। यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट भी आया जो आपके एग्जाम्स में इन जनरल पूछा भी जाता है, that is the concept of prospective overruling. Golaknath case में सबसे पहली बात कोर्ट ने ये बोली कि what was held in this case, सबसे पहली बात कोर्ट ने बोली कि the word law in article thirteen two A shall include amendments. इन्होंने कहा, ये वर्ड देखना मैंने यहाँ पर्पसफुली यूज किया, शैल। लॉ में विल शैल का इंटरप्रिटेशन बहुत जरूरी है। शैल का होता है मैंडेटरी, ठीक है, इन्होंने सिंपली कहा कि थर्टीन टू ए में जो वर्ड लॉ है उसमें अमेंडमेंट भी ऐड किया जाएगा, यानी कि 1951 से जो बात चल रही थी उस बात को गलत करार दिया गया। तो इसका मतलब क्या ये होगा कि नाइन शेड्यूल को इनवैलिड कर दिया गया और इस टाइम तक लगभग लगभग 243, 243 लेजिस्लेशंस लैंड सीलिंग एक्ट से रिलेटेड आ चुके थे इस टाइम तक। तो यानी अगर आप उसको इनवैलिडेट करार दे रहे हो तो एक रफ आइडिया देख लो, सात साल इधर और सत्रह साल, सेवनटीन ईयर्स से जो लैंड रीडिस्ट्रीब्यूट हो रहे थे वो लोगों से क्या वापस ले लिए जाएँगे? भगदड़ मच जाएगी साहब। यही बात एजी साहब ने भी बोली वहाँ पर। और जब ये बात बताई गई कि भाई सत्रह साल से सर हम लैंड डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, we can not do this, it, it will make a hue and cry to all over the country, it will create a problem. Supreme court ने कहा कि अरे उसका भी उपाय है हमारे पास, टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है। यूएस सुप्रीम कोर्ट का एक कॉन्सेप्ट इन्होंने यूज किया, यूएस सुप्रीम कोर्ट करते रहता था, हम लोगों ने इस केस में लाए और कॉन्सेप्ट था प्रोस्पेक्टिव ओवर रूलिंग। और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में डायरेक्टली आया हुआ है कि the concept of prospective overruling was introduced by which case? IC Golaknath brothers versus state of Punjab. इन्होंने कहा कि जो हुआ सो हुआ, आगे से ये काम नहीं करोगे। प्रोस्पेक्टिव ओवर रूलिंग का मतलब होता है आगे भविष्य काल से अब ये काम नहीं होगा। अच्छा, यहाँ पर एक रिलेटेड कॉन्सेप्ट है, वो देखना, that is retrospective effect. Retrospective effect तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ही है, आर्टिकल ट्वेंटी। रेट्रोस्पेक्टिव का मतलब होता है भूतकाल, मतलब पुराना जो है वहाँ से लागू होगा, लेकिन प्रोस्पेक्टिव होता है आगे से, फ्यूचर से ये काम नहीं होगा। जो हो गया सो हो गया, कोई दिक्कत नहीं, कोई ह्यू एंड क्राई नहीं मचाना है, जो हो गया सो काम हो गया, ठीक है, ठीक है। अब इसके बाद गोलकनाथ में एक बात और बताई गई कि थर्टीन क्लॉज टू जो है वर्ड अमेंडमेंट इंक्लूड करेगा और प्रोस्पेक्टिव ओवर रूलिंग का कॉन्सेप्ट लाया गया। और गोलकनाथ में जब अमेंडमेंट की बात हो रही थी तो एक बड़ी इंटरेस्टिंग, एक बहुत इंटरेस्टिंग वाक्य हुआ कि जब सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि पार्लियामेंट के पास प्रोसीजर तो है अमेंड करने का, बट पावर नहीं है। और ये चीज जो अमेंडमेंट की बात है वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 368 पढ़ता है। आर्टिकल 368 एक बार खोल के देखना, वहाँ पर साइटेड मिलेगा, वर्ड पावर को ऐड किया गया। It was never originally in the constitution, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने इसमें बोला कि पावर आपके पास नहीं है, आपके पास प्रोसीजर है।
भाई थोड़ा सा तो अल्टर बात है, जिसके पास प्रोसीजर उसके पास ही पावर, एक लॉजिक डिडक्ट कर लो ना साहब। तो एजी साहब ने पूछा होगा कि सर बताओ फिर किसके पास पावर है, इन्होंने कहा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। और वो कहाँ से लाए? वो तो 1958 में खत्म हो गई, 50 में खत्म हो गई, अब तो 1967 का टाइम चला सर, 17-18 साल हो गए इस बात को, अब क्या करें? उन्होंने कहा एक काम करो, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली वो होगा जो आप जो लोकसभा राज्यसभा में लोग लेके आते हो ना, उनसे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बना के वो फिर अमेंड करेंगे, उनके पास पावर होगा, इनडायरेक्टली हम ही ना कर लें, मतलब तो यही हुआ। तो इस बात को इन्होंने कोर्ट ने पकड़ा और कहा कि अब पास पावर नहीं है, प्रोसीजर है, इसलिए आप ये अमेंडमेंट वाला काम नहीं कर सकते, जो हुआ सो हुआ, अब ये प्रोस्पेक्टिव ओवर रूलिंग का कॉन्सेप्ट चलेगा आगे से, भविष्य काल से, अभी से नहीं, ठीक है। इस केस का रिएक्शन देखने को मिला हमें twenty fourth constitutional amendment act 1971, ठीक है, twenty fourth constitutional amendment act 1971, और यहीं से कहीं ना कहीं केशवानंदा भारती की शुरुआत हो चुकी थी। बैकग्राउंड में कहानी शुरू हो चुका था in the high courts and district courts, और ऑल ओवर द कंट्री ये बातें चल रही थी। अब ट्वेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन, अब ये दो चीज पता करना है यहाँ पर, ट्वेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन और इसको पलट दो, फोर्टी टू कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 1976, दोनों साथ साथ चलता है एकदम एकदम, उसको करना ही नहीं है, जो चेंजेस यहाँ है वहां उन्होंने ठीक कर दिया उसको ले जाकर के। Twenty fourth constitutional amendment act 1971 जब मैडम ला रही थी तो इन्होंने सबसे पहला काम किया, ये वाला चीज सुधारा उन्होंने, कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट किया और अमेंडमेंट करके बताया कि वी हैव द पावर, और आर्टिकल 368 में एक्सप्लिसिटली मेंशन कराया कि पार्लियामेंट के पास पावर भी है एंड प्रोसीजर भी है। और आर्टिकल 368 में एक मेजर चेंज किया। देखो पहले आर्टिकल 368 में ना एक ही क्लॉज था, इन्होंने क्या किया, एक क्लॉज 1 लेके आए, 2 तो वो पुराना वाला रहने दिया और एक 3 लेके आए, 2 को पहले वाले को बीच में लाए और 1 और 3 ऐड कर दिया। 1 और 3 में इन्होंने ज्यादा कुछ नहीं किया। 13 में ये लिखा, 3 में कि 3 में इन्होंने डायरेक्टली ये चीज लिखा कि इसमें किसी भी तरह का जो चेंजेस है ना वो नॉट विद स्टैंडिंग चलेगा आर्टिकल 13 के। और फर्स्ट में ये लिखा कि पार्लियामेंट के पास जो है वो कॉन्स्टिट्यूएंट पावर है, उन्होंने ये वर्ड यूज किया कॉन्स्टिट्यूएंट पावर। पता था कि अगर फिर से खाली पावर यूज करेंगे तो ये बोल देंगे तुम्हारे पास कॉन्स्टिट्यूएंट पावर नहीं है। तो इन्होंने डायरेक्टली ये वर्ड यूज कर लिया कि पार्लियामेंट के पास कॉन्स्टिट्यूएंट पावर है रिवाइज, रिपील और किसी भी तरह का चेंजेस करने का इन द कॉन्स्टिट्यूशन। तो यहां से एक क्वेश्चन उठता है कि क्या पार्लियामेंट हर चीज को अमेंड कर सकता है? इस बात को पकड़ा गया केशवानंदा भारती केस में। अच्छा, ट्वेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट देखोगे तो उसमें मेजर एक यही चेंज किया गया था, क्लॉज 1 2 ऐड किया गया और आपको ये पावर जो वर्ड है उसको जोड़ दिया गया। चेंजेस तो और भी थे बट हाँ जो हमारे केस के कॉन्टेक्स्ट में बात है उसमें इतना ही था।
अब एक सेकंड केस स्टार्ट होता है, ये देख लेना, अब ये याद रखना, ये बहुत काम आएगा। ये जो ट्वेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है और इसका रिएक्शन ये हमें देखने को मिलेगा केशवानंदा भारती के बाद। तो चलिए अब आपका सबसे फेवरेट केस देखते हैं, Kesavananda Bharati versus state of Kerala. पूरा डेट ही लिखते हैं। अच्छा, इसमें ना डेट ऐसी नहीं लिखा जा रहा है, ये डेट लिखने का एक रीजन है और वो रीजन आपको बताया जाएगा जब वामन राव पढ़ रहे होंगे हम। केशवानंदा भारती के बाद ही वामन राव केस पढ़ना है, तो वामन राव में तो बहुत लोग उसके वुमना राव पढ़ देते हैं, वुमना राव मत पढ़ना, वामन राव है। वामन राव में इस डेट का जिक्र किया गया और उसमें बताया गया कि इस डेट की क्या इंपॉर्टेंस है। तो Kesavananda Bharati versus state of Kerala, इसे आप भिन्न भिन्न नामों से जानते हैं। इसे आप एफ आर के केस से भी जानते हो कि फंडामेंटल राइट्स केस, इसे आप DoctrineofBasicStructure के नाम से भी जानते हो, इसे आप longest bench, largest bench, sorry largest bench के नाम से भी जानते हो, इसे आप लॉन्गेस्ट चलने वाला केस के भी नाम से जानते हो। लगभग लगभग सत्तर दिन ये केस चला था रेगुलर बेसिस पे। और लार्जेस्ट बेंच इसीलिए क्योंकि इसमें तेरह जज की बेंच थी। DoctrineofBasicStructure को हम डील करेंगे और DoctrineofBasicStructure जब पढ़ेंगे तो वामन राव, मिनर्वा मिल्स भी एक बार देखते हुए आगे बढ़ेंगे। और फंडामेंटल राइट्स किस लिए केस बोला जाता है क्योंकि इसमें फंडामेंटल राइट्स के बारे में डिस्कशन हुआ था। बट जब लोग इतनी सारी चीजें देख रहे होते हैं ना, तो एक छोटी सी चीज मिस कर देते हैं, दैट इज द प्रियम्बल। इस केस में प्रियम्बल की भी बात की गई थी। अब जब केशवानंदा पढ़ोगे तो उसमें खैर बहुत सारे केसेस को साइट किया गया, बहुत सारे बुक्स को साइट किया गया। अब तेरह जज की बेंच थी, तेरह हजार मतलब पेज की जज, मतलब सब लोगों ने अलग-अलग जजमेंट लिखा था। अगर ऑन एन एवरेज मान लो ना दो सौ पेज की भी अगर किसी एक जज ने लिखी होगी तो लगभग तीन हजार पेज की जजमेंट, बहुत बड़ी जजमेंट थी। और इस जजमेंट की खास बात कि इसमें जो रोल प्ले हुआ था वो लोग directly six to seven to six लिख देते हैं, वो TheHindu ने भी लिखा था, बट इस तरह से पढ़ना ज्यादा मजा आएगा। सिक्स सिक्स वन, ये वन थे आपके जस्टिस एच आर खन्ना या फिर खन्ना जी। जस्टिस खन्ना ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया DoctrineofBasicStructure को बनाने में। तो देखते हैं, पहले प्रियम्बल वाला पार्ट क्लियर करेंगे क्योंकि छोटी सी कड़ी थी उसकी, बट प्रियम्बल वाला पार्ट पढ़ने से पहले आपको एक केस याद रखना पड़ेगा, that is the re Berubari union case. तो हम पहले से प्रियम्बल वाला पार्ट देखते हैं।
और ये बात हम लोगों ने जब TheHindu डिस्कस कर रहे थे तब भी हम लोगों ने पढ़ा था। तो प्रियम्बल पे एक दो केस है, एक तो आपको Kesavananda Bharati to be denoted as the KB, और एक केस है आपको री बेरूबरी यूनियन। थोड़ा सा कहानी सुनेंगे और उसके बाद फैक्ट्स पे आ जाएंगे। देखो इसमें ये सारी चीज़ें मेंशन्ड है, आपको ईच एंड एवरीथिंग मिल जाएगा, ये वाला चीज़ नहीं मिलेगा क्योंकि ये अलग से ऐड किया गया। देखो री बेरूबरी यूनियन केस थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है। इसमें बात हुई थी सॉवरेन कैरेक्टर की। इंडिया ने एक लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट हुआ पाकिस्तान के साथ और दो छोटे गांव उधर चले गए, कुछ गांव इधर आ गए, तो इस तरह से एग्रीमेंट हुआ, ठीक है। अब जो लोग पाकिस्तान चले गए, पाकिस्तान बांग्लादेश, ईस्ट पाकिस्तान, उस टाइम का ईस्ट पाकिस्तान, आज का बांग्लादेश, वेस्ट रहे ना रहे कौन जानता है, ठीक। ईस्ट पाकिस्तान बांग्लादेश था, ये बांग्लादेश हो गया 1971 के बाद। 16 दिसंबर को बांग्लादेश का इंडिपेंडेंस डे मनाया जाता है, याद होना चाहिए ये सब चीजें, है ना, विजय दिवस के नाम से मनाते हैं। अब आते हैं री बेरूबरी यूनियन केस। री बेरूबरी यूनियन केस फाइल होता है। अच्छा, इसमें री वर्ड यूज लिखा हुआ है, मतलब ये प्रेसिडेंट का रेफरेंस दिया गया था। यहाँ पे प्रेसिडेंट ने रेफरेंस से पूछा, लोग कही जाती है कि बेरूबरी यूनियन जो बेरूबरी लैंड जो दी गई उसमें लोगों ने ऐसा कहा जाता है, ऐसा कोई फैक्चुअल इंफॉर्मेशन नहीं है बट एक कहानी है कि लोगों ने खून से लेटर लिखा था प्रेसिडेंट को कि we don't want to go into the Pakistan, we want to be in India. तो प्रेसिडेंट ने सुप्रीम कोर्ट से पूछा कि भाई रेफरेंस करो, बताओ क्या करना है। देखो बात सुप्रीम कोर्ट को ही पता थी, अब तो लैंड दे दी गई, अब कुछ नहीं हो सकता। जनरल अयूब खान और जनरल याह्या खान से जाके ये बोलो कि हमारे लोग मान नहीं रहे, लैंड वापस कर दो, ऐसा नहीं होता है। एक बार एग्रीमेंट जो हो गई वो हो गई। लोगों ने फाइल किया केस इस पॉइंट पे और केस लड़ा भी गया इस पॉइंट पे कि देखो प्रियम्बल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बोलता है कि वी आर सॉवरिन, और सॉवरिन कभी भी अपनी टेरिटरी सीड नहीं करता, ये बात कही गई। तो जज साहब के माइंड, जज साहब को ही पता था कि अब तो ट्रीटी हो चुकी है, अब कुछ नहीं हो सकता। तो रीजनिंग ये दिया गया कि देखो preamble is not a part of constitution, क्योंकि प्रियम्बल जो है ना एक तरह से आपका प्रीफेस की तरह काम करता है, वो पार्ट वन के अंदर आता ही नहीं है, वो तो पार्ट वन के ऊपर है, तो वो कैसे पार्ट बन जाएगा कॉन्स्टिट्यूशन का। तो preamble is not a part of constitution, though we agree that we are sovereign, but preamble is not a part of constitution. ये बात बताई गई बेरूबरी यूनियन केस में। ये आपका जो प्रियम्बल है वो पार्ट ही नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन का। जब ये बात केशवानंदा भारती में उठाई गई तो इसमें बताया गया कि देखो जो प्रियम्बल है वो पार्ट है कॉन्स्टिट्यूशन का, बट इन्होंने एक बड़ी प्यारी सी लाइन लिखी और ये बोला गया कि देखो, preamble is a part of constitution but it can not be the source of power, neither be a source of limitation of power. मतलब आप प्रियम्बल जो है ना ही आपका सोर्स ऑफ पावर हो सकता है, ना ही वो आपको रोक सकता है उन पावर्स को एक्सरसाइज करने से जो प्रियम्बल में मेंशन नहीं है। सिंपल ये बात बोली गई और वहाँ से उसके बाद से ये झगड़ा खत्म ही कर दिया गया। सिंपली कहा गया कि प्रियम्बल पार्ट होगा, नहीं आपका सोर्स ऑफ पावर है ये, ना ही source of limitation of power है। और प्रियम्बल को भाई बहुत लोगों ने बोला है, लक्ष्मीकांत साहब ने बोला, भी बोला है, डी डी बासु साहब बोला है, एम पी जैन ने भी बोला है इस चीज़ को कि प्रियम्बल इज अ पार्ट, और काफ़ी तरह तरह से बत-, बताया गया है कि preamble is the soul, preamble is the introductory part, और बहुत सारी चीज़ें बताई गई हैं। ये कॉन्स्टिट्यूशन की फिलॉसफी है, कॉन्स्टिट्यूशन की वैल्यूज रखता है, बहुत मतलब अलग-अलग तरह के ओपिनियंस दिए गए हैं। प्रियम्बल इज अ पार्ट, ये बात बता दिया केशवानंदा भारती में, क्योंकि तेरह जज की बेंच थी, अगर आपको इसको ओवर रूल करना है तो तेरह से बड़ी जज बेंच बैठाओ, तभी ये ओवर रूल होगा, नहीं तो नहीं होगा। और री बेरुबारी में बताया गया preamble is not a part of constitution. तो अभी तक हम लोगों ने देख लिया एक प्रियम्बल का एस्पेक्ट। अब आते हैं सेकंड चीज पे। अब दूसरी बात ये कही गई कि क्या सर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो कॉन्स्टिट्यू जो हमारा पार्लियामेंट है, क्या उसके पास अमेंडमेंट की पावर है? कोर्ट ने कहा हाँ है, कितनी है? तो ये बात खन्ना साहब के हिसाब से देखना, इन लोगों ने कहा कि नहीं है, पार्लियामेंट जो है अमेंड नहीं कर सकता। खन्ना के लिए कौन सी बात हुई, अमेंड तो कर सकता है, ये इधर चले गए, ठीक है, यानी सिक्स इज टू सेवन से एक डिसीजन आ गया। बट क्वेश्चन ये हुआ, कुछ तो बताओ कि क्या अमेंड हो सकता है क्या नहीं हो सकता है, ऐसा कुछ तो, कुछ तो क्लैरिटी दो। तो सेवन रेस टू सिक्स से एक बात डिसाइड हुई, पार्लियामेंट का amend amend anything, even the fundamental right preamble, किसी को भी अमेंड कर सकता है, unless until you are not touching the basic structure. AG साहब ने ये कौन सी नई चीज लेके आ गया, basic structure तो बात भी नहीं हो रही थी इसमें। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा हम बताते हैं क्या होता है। सभी जजेस ने अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताया और लास्ट में ये बात बताई गई कि basic structure is an open thing, it shall be the subject of interpretation of the जजेस। जजेस अपना टाइम टू टाइम इंटरप्रेट करेंगे और DoctrineofBasicStructure की शुरुआत हुई। और DoctrineofBasicStructure में प्राइमरली लोगों ने जब कोर्ट ने जब ये बात बताई तो कोर्ट ने भी कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बताई, जैसे डेमोक्रेटिक हो, डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स होने चाहिए, डेमोक्रेसी होना चाहिए, इलेक्शंस की बात की गई, प्री-, प्रियम्बल में भी जो बहुत सारी बातें हैं, fraternity, liberty, equality, judiciary, independent judiciary, फिर उसके बाद आपको liberty, equality, fraternity, sovereign, socialist, secular, democratic republic, ये सारा जो है वो basic structure का पार्ट होंगे। आप इसको अमेंड नहीं कर सकते, बाकी जो करना है।
ठीक है। इवन आप अगर नॉवेल्स पढ़ते होंगे तो पी एन भागवती साहब ने एक बात बोली थी कि we have given you a solemn document in your hand, do whatever you want as per the will of the people, because you have to decide the fate of the people, बस but leave the basic structure untouched. Basic structure को छोड़ दो, बाकी जो करना है, ठीक है। ये बात सिंपली इस केस में बता दी गई। अच्छा, अब आते हैं नेक्स्ट, जो इस केस को वैलिडिटी तो नहीं बट एक स्ट्रॉन्ग होल्ड देता है, that case is Waman Rao. Waman Rao का केस आता है 1981 एससी। अभी हम इसका रिएक्शन भी देखेंगे केशवानंदा भारती का, बट क्योंकि basic structure अभी जस्ट देखा है तो वामन राव देखते हुए चलते हैं। तो वामन राव में सुप्रीम कोर्ट ने चार पांच बातें कही और स्पेशली उन्होंने कहा कि देखो basic structure का जो एस्पेक्ट है वो 24 अप्रैल 1973 के बाद से शुरू होता है, मतलब 24 अप्रैल 1973 जो डेट ऑफ जजमेंट थी उसके बाद से हम basic structure की बात करेंगे। और इसमें यह भी बताया गया, एक बड़ी अच्छी लाइन भी लिखी गई वामन राव में कि the court will see whether the amendment impact the basic structure और नॉट। तो यानी एक और बात मतलब वैलिडिटी आ गई यहाँ पर, जो केशवानंदा में भी बोली गई कि basic structure का जो कॉन्सेप्ट है वो ओपन रहेगा, it is the open subject. तो सिंपली वामन राव में ये छोटी सी बात कर दी गई। अच्छा, अब इसका रिएक्शन, केशवानंदा भारती के केस का रिएक्शन हम देख लेते हैं। केशवानंदा भारती का जो केस का रिएक्शन था वो है आपका forty second constitutional amendment act 1976, जिसे आप प्यार से मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी बोलते हैं। और इसमें जो भी चीजें की गई उसको सुधार दिया गया forty fourth constitutional amendment act 1978 में। Forty second constitutional amendment act 1976 में बहुत सारी चीजें की गई। प्राइमरीली आर्टिकल 368 क्लॉज 4 और 5, 368 का क्लॉज 4 और 5 देखोगे तो उसमें लिखा गया है इट वो it has been to clear all the doubt it is being declared that. Simply लिखा गया, अगर हिंदी में पढ़ोगे तो ज्यादा मजा आएगा। किसी भी शंका को दूर करते हुए यह घोषणा की जाती है कि पार्लियामेंट के पास पावर होगी किसी भी चीज को अमेंड करने की, ये basic structure basic structure हम नहीं मानेंगे। और इस चीज को काट दिया सुप्रीम कोर्ट ने मिनर्वा मिल्स में। और मिनर्वा मिल्स में सुप्रीम कोर्ट ने एक्सप्लिसिटली बता दिया, केस का नाम याद रखना मिनर्वा मिल्स, और सुप्रीम कोर्ट ने बताया कि जो जुडिशियल रिव्यू है वो पार्ट है basic structure का।
सिंपली ये बात काट के बता दी गई, judicial review is a part of basic structure. Forty second constitutional amendment act में और भी बातें की गई, थर्टी वन ए बी सी की बात की गई, जो कि आपके एग्जाम के पर्पज से उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट हाँ जो चीज़ें ज़रूरी हैं वो इसमें मेंशनड है कि सेवन शेड्यूल में पांच सब्जेक्ट को स्टेट से कंकरेंट लिस्ट में डाला गया। इंटेंशन कंकरेंट लिस्ट पे सेंटर की हैंड अपर रहती है, ठीक है, इंटेंशन ज़्यादा इंटरप्रेट करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद आर्टिकल 51 ए ऐड किया गया, that is the fundamental duties, और फंडामेंटल ड्यूटीज स्टार्टिंग में जब ऐड किया गया तो 10 थे और ग्यारहवां फंडामेंटल ड्यूटी eighty six constitutional amendment act 2002 से ऐड कर दिया गया। उसके बाद लास्ट में curtail the judicial review power of high court, उसको मिनर्वा मिल्स ने बोल दिया आगे जाकर के judicial review is a part of basic structure, you can not curtail it at whatever cost. Simply ये बात कही गई और यहाँ पर हम लोगों ने एक basic structure को टच किया और एक पूरा ओवरव्यू जान लिया कि एग्जैक्टली basic structure होता क्या है, जो इस पूरे आर्टिकल में समझाया गया था। I hope कि चीजें यहाँ पे क्लियर होंगी। इस केस में पूरा एक चीजें क्लियर की। अब हमारा टॉपिक आता है Collegium और NJAC, उसको हम देखेंगे नेक्स्ट सेशन में। Thank you, that's all from my side.